फीमेल्स में पीरियड का हर माह आना और थोड़े बहुत दर्द के साथ में आना एक सामान्य सी बात है, लेकिन अगर ये दर्द इतना ज़्यादा बढ़ जाए कि आपको अपने काम से छुट्टी लेना पड़े, आपको हॉस्पिटलाइज होना पड़े, आपको महंगे महंगे दर्द के इंजेक्शन लेने पड़े, तो ये बड़ा कष्टकारक होता है। कितने लोग तो इस भय से कांप जाते हैं कि फिर से उनका पीरियड आने वाला है, सारा काम उनका बिल्कुल अस्त व्यस्त हो जाता है, समझ ही नहीं आता इससे मुक्ति का उपाय क्या है। कोई कोई तो सुसाइडल टेंडेंसी तक में पहुंच जाती हैं कि इससे तो अच्छा है कि जीवन से ही मुक्ति हो जाए। कितने लोग ये प्रयास करते हैं कि कुछ ऐसी गोलियां खा लो, कुछ ऐसा कर लो कि पीरियड आए ही नहीं। और मैंने एक दो अपने पेशेंट में ये भी देखा है, कहते ये अगर हम यूट्रस ही निकलवा दें तो कितना अच्छा हो। हालांकि यूट्रस को निकलवाना फाइब्रॉइड वगैरह के केसेस में आपने जनरली देखा और सुना होगा, लेकिन इतना भयंकर पेन, इतनी ब्लीडिंग जब होने लगती है तो एक टेंडेंसी आ जाती कि हो ही ना तो सबसे बढ़िया, तो ऐसी टेंडेंसी तक पहुंच जाती हैं। तो अगर आप भी इसी लाइन में हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए, क्योंकि आज के बाद ये दर्द आपको कभी भी परेशान नहीं करेगा। बिल्कुल निश्चिंत होकर के आप एक्यूप्रेशर को आजमाइए और देखिए क्या मज़ा आता है। अच्छा, क्या ये जो मैं बातें बोल रही हूँ क्या ये सच है? क्या क्या ऐसा हो सकता है क्या? तो सबसे पहले आप देखिए ये वीडियो और फिर मिलती हूँ वीडियो के बाद में।
नमस्कार जी, ये एक फीडबैक वीडियो है जिसमें मैं बताना चाहती हूँ कि मैंने मेरे पेनफुल पीरियड के टाइम पे ऐसे दो पॉइंट्स का यूज़ किया जिससे कि मेरा pain within five minutes गायब हो गया। और मैं इसमें धन्यवाद कहना चाहती हूँ डॉक्टर archana dubey मैम को। मैम की एक वीडियो है जिसमें मैम ने सजेस्ट किया है कि अगर पेनफुल पीरियड है और बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है तो दो पॉइंट्स है, एस पी सिक्स और सी we four, उनको किस तरीके से प्रेस करना है, किस तरीके से प्रेशर डालना है और डाल के मैग्नेट लगाना है। मुझे बहुत पेन हो रहा था और पूरे दिन से मुझे पेन स्टार्ट हो गया था morning around ten o'clock से, और रात के ग्यारह बजे मुझे स्ट्राइक हुआ कि हाँ मैम की एक ऐसी वीडियो बहुत पहले देखी थी, तो मैंने उसको देखा और देखते ही जैसे मैम ने इंस्ट्रक्ट किया है वैसे ही मैंने प्रेशर डाला एस पी सिक्स और सी we four पे, जैसे मैम ने एकदम प्रॉपर बताया है, और पॉइंट लगाया और मेरा pain within within five minutes पूरा गायब हो गया। यहाँ तक कि मैं बताना चाहूँगी जैसे ही मैंने प्रेशर डाला तो फोर्टी फिफ्टी परसेंट तो मुझे मात्र प्रेशर डालने से ही आ, मुझे आराम मिल गया। और बहुत मिरेकुलस पॉइंट है, मैं बहुत हैरान हो गई उन पॉइंट्स को देख के और मेरा और आ, मेरा विश्वास बढ़ गया एक्यूप्रेशर के टुवर्ड्स। और बहुत अच्छा लगा उस दिन कि इतना इंस्टेंट रिलीफ मैंने कभी नहीं सोचा था कि एक्यूप्रेशर से मुझे मिल सकता है, जो कि मेडिसिन जो कि मेडिसिन से भी नहीं मिलता है। तो ये पॉइंट्स मस्ट ट्राई है आ, उन सभी फीमेल्स के लिए जो बहुत ज़्यादा पेन फील करती हैं और उस टाइम पे एक्चुअली में ज़रूरत होती है हमें कुछ ऐसी चीज़ों की कि भाई इंस्टेंट रिलीफ मिल जाए, और acupressure works as a wonder, really it's miraculous. तो ये सबको ट्राई करना चाहिए। Thank you Archana ma'am.
तो देखा आपने, जो थंबनेल आप देखकर आए हैं बिल्कुल वैसी ही चीज़ यहाँ मिलने वाली है। आपको एक्यूप्रेशर के वो दो पॉइंट मिलेंगे जिनको लगाने के बाद इमीडिएट आपको रिलीफ मिलेगा, विद इन फाइव मिनट्स आपको रिलीफ मिल जाएगा। लेकिन मैं पॉइंट के बारे में आगे बताऊं उससे पहले आपको थोड़ा सा ये जान लेना होगा कि आखिर ये दर्द होता ही क्यों है, कितने तरीके का दर्द है, क्यों होता है, कैसे होता है, ताकि आप इसको समझने के बाद और अच्छे से अपने सिस्टम को समझ सकें और इससे हमेशा के लिए मुक्त हो सकें। मैं हूं डॉक्टर अर्चना और आप देख रहे हैं आपका अपना health channel Archana Dubey acupressure, जिसमें कोशिश हमेशा ये होती है कि जो डिफ़िकल्ट डिजीज़ेज़ हैं उनके बारे में थोड़ी अवेयरनेस दी जाए और जो सरल और आसान बीमारियां हैं उसका उपचार भी आपको साथ ही साथ सिखा दिया जाए, ताकि आप घर बैठे मामूली से खर्च में अपना उपचार स्वयं ही कर सकें। और जो गंभीर बीमारियां हैं निश्चित रूप से उसमें किसी विशेषज्ञ की आवश्यकता होती है, तो उसके लिए आप अपने जिस भी विधा पर विश्वास रखते हो, एक्यूप्रेशर में विश्वास रखते हैं तो एक्यूप्रेशर का इलाज ले सकते हैं, आप किसी और विधा का उसमें विश्वास है, जानकारी रखते हैं तो उसमें फिर जा सकते हैं। लेकिन जानकारी अगर है तो आप सही तरीके से और सही जगह जा सकते हैं। तो मैं बात कर रही थी पेनफुल पीरियड की, जिसे मेडिकल टर्म में Dysmenorrhea भी कहा जाता है। अब ये जो दर्द है ये कितना होना चाहिए जिसको हम सामान्य माने? तो सबसे पहली बात तो ये कि पीरियड में दर्द का होना आवश्यक नहीं है। एक एवरेज ब्लीडिंग के साथ में थोड़ा बहुत दर्द का हो जाना तक सामान्य है, लेकिन अगर ये दर्द आपको हॉस्पिटलाइज करा दे, अगर ये दर्द आपको अपने काम से छुट्टी लेने पर मजबूर कर दे, अगर ये दर्द आपको स्कूल से छुट्टी लेने पर मजबूर कर दे, अगर ये दर्द आपको बिस्तर तक पहुंचा दे, अगर ये दर्द आपको हॉट वाटर बैग लेने पर मजबूर कर दे, अगर ये आपको अपने किसी भी काम में कंसंट्रेट ना होने दे, फिर ये पेनफुल पीरियड है। क्योंकि स्वभावतः थोड़ा बहुत पेन होना तो ठीक है, रक्तस्राव के साथ थोड़ा बहुत पेन अगर है तो it's okay, लेकिन अगर ये आपको हॉस्पिटलाइज तक करा दे रहा है तब इसको आप पेनफुल की कैटेगरी में मानें।
अब ये जो दर्द है किसी किसी को नहीं होता और किसी किसी को होता है, तो क्यों, कारण क्या है? तो कारण जाने उसके पहले इसके प्रकार जान लेते हैं कि ये जो पेनफुल पीरियड है ये कितने तरीके का होता है, ताकि जब पॉइंट मैं आपको बताऊं तो आप उसको समझ सकें कि आखिर ये पॉइंट कहाँ पे काम कर रहा है और कैसे काम करता है। ये हॉट वाटर बैग का काम करेगा या फिर ये कुछ और कर रहा है। तो सबसे पहले इसके टाइप्स जानते हैं। ये होता है दो तरीके का। पहला होता है स्पाज्मोटिक Dysmenorrhea और दूसरा होता है कंजस्टिव Dysmenorrhea. पहले वाले पर पहले बात कर लेते हैं। पहला नंबर है स्पाज्मोटिक Dysmenorrhea, यानी स्पाज्म के साथ, थोड़े से ऐंठन वाले दर्द के साथ में ऐसा हो जाना। ये जो आपका Dysmenorrhea है यानी पेनफुल पीरियड है, ये मोर और लेस नॉर्मल है। ये पीरियड के साथ ही आपको मिलेगा, एक या दो दिन रहेगा हल्का और उसके बाद धीरे से सामान्य हो जाएगा। इससे ज़्यादा आपको परेशानी नहीं होगी। दूसरा होता है कंजस्टिव Dysmenorrhea, कंजेशन, भीतर कंजेशन की वजह से ऐसा होना। ये जो कंजस्टिव वाला है ये आपके पीरियड के साथ शुरू होगा और उस अंत तक चलेगा और अच्छा खासा दर्द होगा। तो आपको दोनों में अंतर समझना चाहिए कि ये स्पाज्मोटिक वाला है जो हार्मोनल चेंज की वजह से, प्रोस्टाग्लैंडिन की वजह से होता है, और दूसरा कंजस्टिव है, कंजेशन है, अंदर कोई अवरोध है, कोई रुकावट है जिसकी वजह से इस तरीके का Dysmenorrhea हो रहा है। तो आपने सीखा दो तरीके का Dysmenorrhea, पहला आपका स्पाज्मोटिक और दूसरा आपने देखा कंजस्टिव Dysmenorrhea. अब आते हैं कि आखिर इस दर्द का कारण क्या है, क्यों होता है। तो इसका सिंपल सा आप केवल इतना सोच लें सबसे पहले कि इसका जो कारण है ना, वो बताता है कि कुछ तो है, समथिंग is there. तो समथिंग is there में सबसे पहले नंबर पे आता है हमारा इन्फेक्शन, जेनाइटल एरिया का इन्फेक्शन। ये जेनाइटल एरिया का इन्फेक्शन कहाँ हो सकता है? ये हो सकता है आपके वजाइना में, ये हो सकता है आपके सर्विक्स यानी बच्चेदानी के मुंह पर, यानी यूट्रस की जो आगे की ओपनिंग है जिसे सर्विक्स कहते हैं, वहाँ पर हो सकता है, यूट्रस की वॉल पे हो सकता है, फेलोपियन ट्यूब में हो सकता है, ओवरी में हो सकता है, कहीं भी हो सकता है। तो अगर कहीं पर भी इन्फेक्शन है तब ये दर्द आपको पीरियड के दौरान बहुत ज़्यादा मिलेगा। नीचे स्वेलिंग भी आपको फील हो सकता है, भारीपन, स्वेलिंग, पेन, और ये रेडिएट करके पेट के साथ ही बैक में, पैर के कुछ भागों में भी जा सकता है और भयंकर दर्द होता है, इतना ज़्यादा कि चेहरा पीला पड़ जाता है। और अगर आप इसको जांच के माध्यम से देखना चाहें, अगर ये कुछ ज़्यादा ही बढ़ गया है और अल्ट्रासाउंड कराएंगे तो उसके इम्प्रेशन में पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ यानी पी I D भी मेंशन हुआ हो सकता है।
अब इसकी पहचान में और क्या देख सकते हैं आप, तो अगर आप इसमें अगर इन्फेक्शन है और अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो जो आपका डिस्चार्ज होता है पीरियड के दौरान उसमें आपको फाउल स्मेल मिलेगा, या नॉर्मली जो वजाइनल डिस्चार्ज है उसमें आपको स्मेल मिलेगा, फाउल स्मेल मिलेगा। तो ये जो फाउल स्मेल है विथ पेन, ये बताता है कि कहीं ना कहीं हमारी जेनाइटल एरिया में कोई इन्फेक्शन आ गया है। इसका दूसरा कारण दूसरा कारण और बहुत ही कॉमन कारण है, वो है आपका फाइब्रॉइड, जिसे हम रसौली, जिसे हम ट्यूमर भी बोलते हैं, गांठ बोलते हैं कि बच्चेदानी में गांठ हो गई। तो जब अच्छा इस ये जो गांठ होती है ये भी कई तरीके की होती है। हर तरीके की गांठ में दर्द हो ऐसा आवश्यक नहीं है। जब सब म्यूकस सब म्यूकोसल लाइनिंग में, यूट्रस की उस लाइनिंग में जो कैविटी की तरफ को आ रही है, अगर ऐसा फाइब्रॉइड होता है तब उसमें आपको पीरियड के दौरान भयंकर दर्द होता है और इस दर्द में हैवी ब्लीडिंग भी शामिल है। तो अगर हैवी ब्लीडिंग है, पेन है, तो एक बार आपको अपना चेकअप ज़रूर करा लेना चाहिए। कभी कभी फाइब्रॉइड की जगह पे पॉलिप हो जाते हैं, तो अगर पॉलिप है तो उसकी वजह से भी आपको इस तरीके की परेशानी देखने को मिल सकती है। इसका अगला जो कारण है वो कारण है एंडोमेट्रियोसिस या एडिनोमायोसिस। अब ये एंडोमेट्रियोसिस क्या है? ये जो एंडोमेट्रियोसिस है, ये जो आपके यूट्रस की वॉल है उसमें जो टिश्यूज़ होते हैं वो हर माह पीरियड आने पर शेड ऑफ हो जाते हैं, गिर जाते हैं, पीरियड के रास्ते बह गए। इसी तरीके से टिश्यू की ग्रोथ बाहर की तरफ होने लगती है उसके एडजॉइनिंग एरिया में। वहाँ पर आपके आ, का जो एरिया वैकेंट है वहाँ पर इस तरीके की ग्रोथ हो जाती है। और जैसे पीरियड के दौरान ब्लीड होना शुरू करता है टिश्यू अंदर की तरफ, वैसे ही बाहर भी होता है। अब अंदर वाले को तो रास्ता मिल गया, वजाइना के थ्रू वो बाहर आ गया। जो उस तरफ ब्लीडिंग हुई है उसको आउटलेट नहीं मिल रहा है निकलने का, तो वो वहाँ पर पड़े पड़े क्या करेगा, स्वेलिंग हो जाएगी और इसकी वजह से वहाँ पे पेन होता है। एक होता है आपका एडिनोमायोसिस। दोनों में मैं फ़र्क भी बताती हूँ कि कैसे आप पहचानेंगे कि नॉर्मल वाला पेन है Dysmenorrhea या एडिनोमायोसिस, इसकी वजह से ऐसा दर्द हो रहा है। तो एडिनोमायोसिस में जो वॉल है उस पर टिश्यू की ग्रोथ होनी शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से ये पेन आप फील कर सकते हैं। अब पहचानें कैसे? पहले पीरियड में दर्द नहीं होता था, पहले सामान्य था, अब यानी प्रोग्रेसिव Dysmenorrhea कि अब कुछ माह से देख रहे हैं कि अब ये दर्द रहने लग गया और भयंकर ब्लीडिंग के साथ भी होता है, तब इसको हम एडिनोमायोसिस, एंडोमेट्रियोसिस के रूप में देख सकते हैं।
अब पता कैसे चलेगा इसका? तो इसका पता चलने का सिंपल सा प्रोसीजर होता है अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड के दौरान आपको ये चीज़ें बता दी जाती हैं। इसके कुछ और भी टेस्ट होते हैं जो गायनी करती हैं और बता देती हैं। तो आपको अगर जानकारी चाहिए तो किसी गायनी से कंसल्ट करके अपनी प्रॉब्लम को शेयर करके बता सकते हैं। अब इसके मैनेजमेंट की अगर बात की जाए तो इसके मैनेजमेंट के बहुत सारे तरीके होते हैं कि लंबी गहरी सांस लेके आप इसको मैनेज कर सकते हैं, आप इसमें हॉट वाटर बैग ले सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं, वॉक कर सकते हैं। लेकिन जिसको परेशानी हो रही है उस दौरान ये करना बड़ा मुश्किल होता है। ये सारी चीज़ें आप अपने नेक्स्ट पीरियड को नॉर्मल करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो फिर इस पेन से बचने का उपाय क्या है? वो उपाय है एक्यूप्रेशर। एक्यूप्रेशर में हम दो पॉइंट का यूज़ करते हैं। पहला पॉइंट है स्प्लीन का सिक्स नंबर और दूसरा नंबर है कंसेप्शन वेसल का फोर नंबर। ये दोनों पॉइंट क्या काम करते हैं इस पे बात करती हूँ, लोकेशन कहाँ है इस पे बात करती हूँ और इसको कैसे लगाना है। देखिए इसमें क्या करना है, सामने पिक्चर देखिए, ये पॉइंट है स्प्लीन का सिक्स नंबर। जैसे इसमें डिवाइड करके बताया गया है ऐसे ही आप पेंसिल से पेन से हल्का सा निशान बना लीजिए ताकि एग्जैक्ट लोकेशन पे आपका पॉइंट आए। जब तक आपका पॉइंट एग्जैक्ट नहीं लगेगा तब तक कोई रिलीफ नहीं होगा। तो एग्जैक्टनेस का विशेष रखना है ध्यान। और आप इतने सहज रूप में आराम पा जाएंगे कि आप बिलीव नहीं करेंगे, आपको लगेगा कोई सपना तो नहीं देख रहे हैं कि अभी तो तड़प रहे थे और ठीक पाँच मिनट बाद हम तो हंस रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही होगा और प्रमाण पहले ही हमने आपको दे दिया है। और ये एक है, ऐसे ही बहुत सारे लोग हैं जो अब तक काफ़ी लाभ पा चुके हैं। यहाँ पे जो भी मैं पॉइंट बताती हूँ वो कम से कम हज़ार पेशेंट पर तो पक्के ही आजमाए होते हैं और जब उनमें रिलीफ मिल चुका होता है तभी उसकी वीडियो बना करके डाली जाती है। और हाँ, एक बात और, पॉइंट एक्सप्लेन करूँ, पॉइंट के बारे में बताऊँ उसके पहले ही बता देती हूँ कि ये टेम्पोरेरी रिलीफ है, यानी पॉइंट लगाएंगे और आप उस पीरियड में पेन फ्री हो जाएंगे। लेकिन जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि it may be because of fibroid, it may be because of genital area infection, it may be because of polyp, it may be because of endometriosis, it may be because of adenomyosis. तो हमने उसका तो ट्रीटमेंट नहीं किया ना, हमने केवल पेन फ्री किया है। जो कंजेस्टिव Dysmenorrhea, जो कंजेशन है, उस कंजेशन को हमने इस पॉइंट के माध्यम से निकाल दिया। इससे आपकी हैवी ब्लीडिंग कंट्रोल होगी, इससे आपका पेन कंट्रोल होगा, बट परमानेंट नहीं होगा। परमानेंट के लिए तो आपको पहले डायग्नोसिस बनानी पड़ेगी कि है क्या। तब अगर पी I D है, यानी genital area infection, pelvic inflammatory disease है, तो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लेंगे। फाइब्रॉइड है तो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लेंगे, या बाकी जो मैंने एंडोमेट्रियोसिस या एडेनोमायोसिस बताया, अगर वो है, मायोमा है, तो फिर हमें उसका ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा कंप्लीट, तब जा कर के हमेशा के लिए मुक्ति मिल सकेगी। तो अभी जो मैं बता रही हूँ ये पेन किलर के रूप में बता रही हूँ कि ये आपको पेन फ्री कर देगा। तो पहला पॉइंट है स्प्लीन का सिक्स नंबर। कहने को ये पॉइंट स्प्लीन का है, लेकिन ये जो पॉइंट है ये सबसे पहला काम क्या करता है, ये it adjust blood flow, ये ब्लड फ्लो को एडजस्ट कर देता है। तो जब ये एडजस्ट कर देगा तो क्या होगा कि ब्लीडिंग जो बहुत ज़्यादा हो रही है उसमें कंट्रोल आएगा, ऐंठन में कंट्रोल आएगा, क्योंकि ये एलिमिनेट करता है डैम्पनेस को, जो वहाँ पर कंजेशन है, डैम्पनेस को, कंजेशन को ये वहाँ से रिलीज़ कर देता है। तो जैसे रिलीज़ करेगा आपके दर्द में राहत मिल जाएगी। अब इस पॉइंट में क्या करना है वो बताऊंगी दोनों पॉइंट के साथ में। पहले बता देती हूँ दूसरा पॉइंट। दूसरा पॉइंट है सीवी का four number, conception vessel, acupressure में होता है कंसेप्शन वेसल फोर। ये पॉइंट का नाम नंबर जानने से आपको कोई लेना देना नहीं है, आपको जहाँ पर बताया जा रहा है वहाँ पर क्या लगाना है वो मैं बता देती हूँ, वो करके फुर्सत हुई है, ठीक है। तो दूसरा है सीवी, ये यूट्रस को आ, रिकवर करता है, यूट्रस में जो प्रॉब्लम आई है उसको रिकवर करता है, एनर्जी को रिकवर करता है। तो जो आप पेन की वजह से बिल्कुल ज़मीन में लगे हुए हैं, बिस्तर से उठने का नाम नहीं ले रहे हैं, एकदम वीकनेस और परेशानी हो रही है, उसको ये फ्री करता है और ये ओपन करता है कंजेशन को। अब इसको कैसे करना है, तो जैसा आप पिक्चर में देख रहे हैं, ये है एस पी सिक्स और ये है सी we four. इन दोनों ही पॉइंट पर दोनों ही हाथों में आपको लगाना है येलो मैग्नेट। कैसे लगाना है, जैसे पिक्चर में दिख रहा है। यानी जब आप पॉइंट हाथ में लगा लेंगे तो आपको कैसे दिखेगा, जो भी देखेगा तो उसको दिखेगा कि येलो येलो कुछ इन्होंने लगाया है हाथ में। अब दूसरी तरफ क्या है नहीं है उससे कोई लेना देना नहीं। कितनी देर तक लगाना है, जैसे ही आप इसको लगाएंगे फाइव मिनट के अंदर ही आराम मिलना शुरू हो जाएगा, अगर ये पॉइंट ठीक से लग गए तो। और जब आराम मिल जाए तो इसको आप लगा के चौबीस चौबीस घंटे भी छोड़ सकते हैं। कब तक लगाएं, जब तक पीरियड रहे तब तक इसको आप लगा लीजिए। लेकिन उसके बाद जैसा कि मैंने कहा कि ये टेम्परेरी है, उसके बाद अपनी डायग्नोसिस करा के फटाफट आप उसका कंप्लीट ट्रीटमेंट ज़रूर लीजिए, किसी से भी लीजिए। अगर आप इंटरेस्टेड हो एक्यूप्रेशर का इलाज लेने में, या ये जो मैग्नेट हैं आप चाहते हैं ये कहाँ से मिलेंगे, तो उसके लिए भी आप हमारे नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर कंसल्ट कर सकते हैं। एक छोटी सी फ़ीस होती है, उसके साथ ही आप अपने सारे रिपोर्ट्स वगैरह भेज करके और फीस जमा करके फॉर्म भर के और आप हमसे कंसल्ट कर सकते हैं। जो मुझसे बन पड़ता है, जो मुझे समझ आता है, मैं कोशिश करती हूँ कि आपको रिलीफ में दिला पाऊँ। तो फिर से एक बार बता दूँ, ये पॉइंट दोनों हाथों में लगेगा, कम से कम बारह घंटे लगे, निकल जाए दोबारा फिर से लगा लीजिए, और तब तक लगाइए जब तक ये पेन से बिल्कुल फ्री ना हो जाएं आप। चाहे तो आप हर महीने इसको लगाते रहें और दर्द से हमेशा के लिए मुक्ति के लिए डायग्नोसिस कराएं। और आप जो नीचे दिया हुआ नंबर नीचे रन कर रहा है, इस पर आप चाहे तो मैग्नेट के लिए, चाहे आप ट्रीटमेंट के लिए भी अप्रोच कर सकते हैं। तो I think आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी होगी, यूज़फुल लगी हो तो आप इसका लाभ उठाएं और साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि ऐसे लोग जो इससे वंचित हैं उन्हें भी इसका लाभ मिल जाए। आज बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।